हेलो प्रेंड्स मेरे यूटूब चैनल बेल कलासेज में आपका हर्दिक स्वागत अभिनंदन है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एजलीव क्या काम आती है क्या इसकी डोज रेट है किस कारण वर्स हम इसे देश सकते हैं कि एजलीव में विटामिन ए विटामिन डी परियाप्त मात्रा में मिलता है तथा विटामिन सी भी बरपूर मात्रा में पाया जाते हैं इसमें सहयत्की मात्रा भी परियाप्त पाया जाती है वह परियाप्त मात्रा में केल्सियम भी पाया जाते हैं यह हम उस पसु को दे सकते है यदी पसु लंबे समय से बिमार हो तो उसमें हम एजलीव दे सकते हैं जो पसु बार-बार हापता हो चैप फिर तनाव में रहता हो उसे भी हम एजलीव दे पसु रेपीट रीडिंग का कारण है या फिर ठेंगर नहीं रहा उस तति में भी हम एज़्लिव दे सकते हैं यह कि यदि पसु का दूद नहीं बढ़ रहा हूँ तो उस टाइम भी हम एजलीव दे सकते हैं इसमें डोज रेट बड़े पसू में 50 हमल पर दे चोटे पसू में 20 हमल तथा डोग के अंदर 10 हमल रहती है यदि पसू जैसे सांड में अगर पसू का सांणिंग कोट बनाना हो तो उस सवस्ता में भी हम एजलीव दे सकते हैं यदि गाई भैस जोड़ा या फिर फिर कुद्टे नदर बाल जड़रे हैं उस सवस्ता में भी हम एजलीव दे सकते हैं या फिर कि गाई भैस के अंदर unless स्मय से थैनेला रोग चल रहा है तो उस सवस्ता में भी हम एजलीव दे सकते हैं यह हैं जादत मुख्यत हैं पसु हापता हो या तनाव में हो उस वस्ता में हम एजलिव दे सकते हैं काफी अच्छा इसका रिजल्ट है